जैश्री राम दोस्तों मैं इक को रुपाध्याई स्वागत करता हूँ आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल शेर मार्केट एनलिसिस में रिजल्ट सीजन चल रहा है आज बजार बंद था लेकिन रिजल्ट पूरी तरीके से आ रहे थे कमपनियां काम कर रही है और रिजल्ट की बात की जाए तो एक चीज तो कलियरली मेरे को कि लास्ट क्वार्ट के जो नंबर ते ना क्वार्ट टू के उसके मुकाबले इक और जानतर कमपनी ज 만 खराब आ एक बड़ा कारण दिख रहा है मुझे कि लास्ट quarter से इस quarter में जो growth है वो कम हो रही है तो क्या ये एक turnaround है ये हम एक quarter में तो नहीं कह सकते हैं लेकिन हम आगे चल कर जरूर चेक करेंगे कि Q4 कैसा करता है वो हमारे लिए important होगा तो अभी आते हैं stocks के numbers पे सबसे पहले हैं आपके साथ बात करना चाहूंगा Zensa Technologies Limited इस company के number साथ ते वो दिखेंगे और results की बात की जाए exactly वही हुआ है जो होता आ रहा है quarter on quarter दिखकता आ रही है year on year basis पे देखोगे तो 76.5 करोड के मुनाफ़े के सामने 162 करोड का मुनाफ़ा company ने year on year basis पे post करा है लेकिन quarter on quarter अगर मैं चेक करता हूं तो 174 करोड के सामने 16 162 करोड का मुनाफ़ा रह गया है यानि quarter on quarter गिर जा है मुनाफ़ा revenue की बात की जाए तो year on year basis पे 1200 करोड के सामने 1254 करोड पे revenue पेश करा है लेकिन quarter on quarter 1241 करोड के सामने 1200 का रह गया है तो quarter on quarter revenue भी घटा है profit भी घटा है ये एक सही संकेत नहीं दिख रहे है मेरको कामकाची अगर मैं तो 194 करोड के सामने 176 करोड का रह गया है quarter on quarter basis पे और margins में देखें तो 15.66% के सामने 14.65% यानि almost 101 basis point से margins में भी गिरावट आई है तो थोड़ा alert है मेरी तरब से company ने अपने निवेशकों के लिए 2 रुपे प्रतिशेर का dividend भी announce करा है ये एक special में company ने 188 करोड का घाटा पोस्ट करा था उसके सामने 387 करोड का मुनाफ़ा पेश करा है इस बार लेकिन quarter on quarter पे देखोगे आप तो 1060 करोड का मुनाफ़ा घटकर 387 करोड का रह गया है तो बहुत बड़ा cut दिख रहा है ये मेरे को सालदर साल revenue की बात की जाए तो सालदर साल घटकर आया है और quarter on quarter बढ़कर आया है ये interesting है अगर आप सालदर साल देखे तो 30,900 करोड के सामने 28,380 करोड पे revenue रह गया है लेकिन quarter on quarter 22,840 करोड से बढ़कर 28,000 कर आया है तो ये थोड़ा सा different है quarter on quarter revenue revenue बढ़ा है year on year basis पे गटा है और profit quarter on quarter गट रहा है year on year basis पे तो फायदे में आया है ये company घाटे से margins में बड़ी पिटा ही पड़ गई है इस quarter क्यूंकि last quarter company ने 9.5% के समतें के margin पेश करे थे 9.36% के और इस quarter में के बल 4% के margins रह गए है 2138 क्रोड से कटकर 1158 क्रोड पे रह गया है तो ये और ज़्यादा खराब दिख रहा है मेरे को number company ने अपने निवेशकों के लिए 1.50 क्रोड का dividend जरूर अनांस कर रहा है तो मैं अलर्टी करूँगा इन दौनों ही stock में मेरी तरब से खराब number लग रहे है मेरे को पूरी तरीके से अब बढ़ते हैं आगे IIFL Securities के भी number आए है short में देखें तो ये अच्छे कर रही है company साल दर साल तो साड़े 65 क्रोड का मुनाफ़ा 149 क्रोड का हो गया है quarter on quarter 108 क्रोड से बढ़कर 149 तो दौनों जगा अच्छे number है मैं थमसब दूँगा पूरी तरीके से revenue भी बढ़ा है quarter on quarter 507 क्रोड के सामने 559 क्रोड पर आता हुआ दिखा है और year on year base पे 342 क्रोड के सामने 559 क्रोड के आया है तो ये बहुत ही अच्छे number दिख रहे है हर एक पैमाने पे इस stock में कल मैं closely watch करने वाला हूँ ओपरो है reality real estate की बात के जाए तो 2 रुपे प्रती share का तो company ने dividend दिया है अपने share दारकों के लिए लेकिन मुनाफ़े की बात करूँ तो साल दर साल तो 700 क्रोड के सामने 360 क्रोड का रह गया है टोटल रेविन्यू देखे तो वो भी बहुत ही खराब दिख रहा है 1629 क्रोड के सामने 1054 क्रोड की sale company ने clock करी है year on year basis पे और quarter quarter 1217 क्रोड के सामने 1054 क्रोड की यानि quarter quarter और year on year basis दोनों जगा गिरावट देखने को मिली है बट वही बात है company इनकी आगे की outlook land और कितना काम चल रहा है उसको देखते हुए positive देदे कह नहीं सकते बट यह भी मेरी तरफ से खराब ही number दिख रहे है मुझे हर एक प्रेमाने पे margins में भी almost 10 basis points की गिरावट है अब का जी मुनाफ़ा आधा रह गया है तो खराब number वालूँगा मैं इसको एक अच्छे number दिख रहा है वो है सिपला सिपला ने अपने profit का आकड़ा अच्छा पेश करा है बाकि details मैं भी देखने के चाहता हूँ